हे दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dev gk tricks में। तो दोस्तों यहाँ पर डेली की तरह जो कि देख सकते हैं कि तीन बजे यहाँ पर आपका लेखपाल को मॉडल पेपर सॉल्व कराते हैं। बेहतरीन टेस्ट होता है, बहुत अच्छा कंटेंट भी होता है और एग्जाम में ऐसे ही प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, तो आप लोग लगातार तैयारी करते रहिए। देखो पहला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, संगठन का विलोम शब्द इनमें से क्या होता है। चलिए बताइए, संगठन का विलोम, संगठन मतलब क्या होता है? किसी चीज का कलेक्ट करना, पास पास लाना, तो इसका विलोम क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा विघटन, है ना। तो ऑप्शन क्या बनेगा यहाँ पर, जिसका भी ऑप्शन आ रहा है बी नंबर बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से तत्पुरुष समास का उदाहरण कौन सा है? तत्पुरुष समास का बताना है, इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो देखो भाई एक तरफा है ना, एक है तरफ जो, अर्थात ये तो कर्मधारय समास हो जाएगा। धनंजय वक्रतुंड ये बहुव्रीहि समास में आएंगे, मतलब यहाँ पर जो ऑप्शन है आपका सी हो जाएगा आत्मनिर्भर, है ना, आत्मनिर्भर, मतलब यहाँ पर जो ऑप्शन सी है वो आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है अंतरिक्ष का पर्यायवाची शब्द आपको बताना है। चलिए सोच समझ के जवाब दीजिएगा, चारों ऑप्शन देख लीजिएगा, बाद में मत कहिएगा कि हमने ध्यान नहीं दिया है। तो देखो दिया गया है अंतरिक्ष, तो पृथ्वी तो होगा नहीं, है ना। फिर यहाँ पर दिया गया सूरप और अग्निपथ, ये आपका नहीं है। अब आपके पास दो ऑप्शन दिए गए हैं, व्योम दिया है, आकाश दिया है, अनंत दिया है और आपका गगन दिया गया है। अब आप ही बताइए कि व्योम होता है, आकाश भी होता है, और याद रखिए अंतरिक्ष का पर्यायवाची अनंत भी होता है और गगन भी होता है। मतलब इस वाले ऑप्शन में, अर्थात इस वाले प्रश्न के दो ऑप्शन सही दिए हैं, यहाँ पर बी प्लस डी दोनों ही ऑप्शन यहाँ पर सही हैं। नोट कर लीजिएगा कि यहाँ पर व्योम और आकाश, अनंत और गगन दोनों ही ऑप्शन सही हैं, तो इसका जो जवाब बनेगा बी प्लस डी इसका आंसर राइट हो जाएगा। नोट कर लीजिएगा, ठीक है, हमने पहले ही बता दिया था कि आप ध्यान से यहाँ पर जवाब दीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, नीचे गद्यांश दिए गए हैं और गद्यांश जो दिया गया है वो साहस की जिंदगी की सबसे बड़ी जिंदगी होती है, अर्थात आपके साहस के बारे में दिया गया है, तो इसे आप पढ़ सकते हैं। वैसे हम आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा देते हैं, तो ये पीडीएफ जो आपकी है हमारे टेलीग्राम Dev gk tricks से जुड़ जाइए, तो Dev gk tricks में आपको ये पीडीएफ भी मिलेगी और इसके जो मैथ के क्वेश्चन है वो भी आपको मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए तो गद्यांश आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन करिए। चलिए बताइएगा, यहां पर बताइए कि शुद्ध वाक्य कौन सा है। कह रहा है कृपया करके खुले पैसे दें। अगला है कृपया खुले पैसे देने की कृपा करें, कृपया खुले पैसे दें। तो देखिए भाई जो ऑप्शन है आपका कौन सा, यहाँ पर सी वाला, कृपया खुले पैसे दे, इसका राइट आंसर हो जाएगा। लगभग सभी का जवाब सही आ रहा है, बिल्कुल सही है, ऑप्शन सी आपका राइट बनेगा। आगे बढ़ते हैं, ग्राह का विलोम शब्द में से क्या होता है। चलिए ग्राह का विलोम शब्द में से क्या हो जाएगा, आठ का ऑप्शन लॉक करिएगा। तो देखो ग्राह मतलब क्या होता है, जैसे घर हो गया तो घर बोलते हैं त्याज देते हैं, तो आपका हो जाता है त्याज्य बन जाएगा। क्या बन जाएगा, त्याज्य, जिसका ऑप्शन है बिल्कुल राइट आ रहा है। आगे बढ़ते हैं, सदगति में समास कौन सा है। देखिए सदगति में समास पूछा गया है, सदगति में देखो सदगति हो गया, सद्भावना हो गया, सद है जो भावना, सदगति में इसी प्रकार से, मतलब यहाँ पर जो ऑप्शन आ रहा है बी नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा, कर्मधारय समास है, कर्मधारय समास, ठीक है। जो लोग भाई बाद में जुड़े हैं तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिए साथ में। चलिए कह रहा है कौन सा शब्द कमल का पर्यायवाची नहीं है? कमल का पर्यायवाची नहीं है। देखो हमने बताया था कि कमल होता है किसमें, जल में उत्पन्न होता है, जल में होता है, तो ज यहाँ पर भी है और ज यहाँ पर भी है, अर्थात दोनों तो आपके हैं, पदम भी होता है लेकिन वारिद नहीं होता है, याद रखिएगा। यहाँ पर जो दा दिया गया है, दा मतलब क्या हो गया, बादल का, अर्थात ये कह सकते हैं वारिद जो होता है ये बादल का होता है, इस कारण से जिसका भी ऑप्शन बन रहा है यहाँ पर आपका सी नंबर बिल्कुल राइट हो जाएगा, वारिद बन जाएगा। क्लियर हो गया है अभी तक सभी का जवाब, लगभग सबका सही है। अगला बताइएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अनेकार्थी है, मतलब ऐसा कौन सा शब्द है जिसके अनेक अर्थ बन सकते हैं, अनेक अर्थ बन सकते हैं, अभिमान, आयु, अधिक और आपका यहाँ पर अर्थ दिया गया है। तो जवाब क्या हो जाएगा भाई, ग्यारह नंबर में जवाब देना है, आपका जवाब क्या हो जाएगा, अधिक जो अर्थ है, है ना, क्या है आपका यहाँ पर जो अर्थ है इसका बिल्कुल राइट है, क्योंकि इसके कई अर्थ आपके निकाले जा सकते हैं। ऑप्शन बनेगा आपका डी नंबर है, राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है बच्चे बस से पाठशाला जाते हैं, इस वाक्य में कौन सा कारक है? बच्चे बस से, है ना, तो किससे, बस से, करण से के द्वारा, है ना, किसके द्वारा, बस के द्वारा, मतलब आपका जवाब इनमें से बनेगा कौन सा, डी वाला, करण ऑप्शन राइट हो जाएगा। लगभग अभी तक तो भाई सभी के सही आए हैं, लेकिन कुछ ही स्टूडेंट हैं जिनके जवाब सही नहीं आ रहे हैं, तो जिनके जवाब सही नहीं आ रहे हैं तो भाई थोड़ा मेहनत करिए, हिंदी बेसिक पढ़िए, किताबों से भी पढ़िए, है ना। चलिए अगला बताइएगा, वचन बदलना है, भाला का, भाला का वचन बदलना है, भाला का वचन क्या हो जाएगा? चलिए भलाएं तो हो नहीं सकता है, क्या हो जाएगा, भाले, इसका ऑप्शन बनेगा आपका बी नंबर है, वचन बदलिए भाला का हो जाएगा भाले, जो कि ऑप्शन बनेगा बी नंबर। क्लियर हो गया है। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है कि क्रिया के उस रूपांतर को क्या कहते हैं जिससे उसके कार्य व्यापार के समय में समय और उसकी पूर्ण और अपूर्ण अवस्था का बोध होता है। अर्थात कह रहा है कि क्रिया के उस रूपांतर को क्या कहते हैं जिससे उसके क्रिया कार्य व्यापार के समय और उसकी पूर्ण और अपूर्ण अवस्था का बोध होता है। तो पूर्ण और अपूर्ण मतलब क्या होता है, काल होता है, समय की बात हो रहा है कि क्रिया पूरी हुई है कि नहीं है, अर्थात ये समय को दर्शा रहा है ना, क्रिया कार्य के समय, तो समय आपका हो गया काल, ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर डी नंबर। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है, स्त्रीलिंग की पहचान करिए। कह रहा पीतल, देवनागरी, हिमालय और चीन। देखिए पंद्रह का ऑप्शन क्या बनेगा, यहाँ पर जो स्त्रीलिंग शब्द आपका है वो कौन हो जाएगा, चीन एक देश का नाम है तो आपका तो ये स्त्रीलिंग होगा नहीं, है ना। पीतल, हिमालय, देवनागरी ये लिपि है, और लिपि जो आपकी है कैसी है भाई, स्त्रीलिंग हो जाएगा, क्योंकि लिपि आती है आपकी किसकी, स्त्रीलिंग आती है, तो ऑप्शन बनेगा आपका बी नंबर। चलिए अगला बताइए डपोर शंख, हमने आपको कई बार पढ़ाया है, यहाँ पर डपोर शंख मतलब होता क्या है, चलिए बताइए डपोर शंख मतलब आपका होता क्या है, सोलह का ऑप्शन दीजिएगा। कह रहा है आपसे बहुत बड़ी गिनती, ये तो आपका है नहीं है, भारतीय शंख यहाँ पर ये भी नहीं है, शंख शब्द तो लगेगा ही नहीं लगेगा, है ना, तो दो तो ऑप्शन गलत हो गए, मतलब ये हो गया बेसिर पैर की बातें करने वाला, ऑप्शन क्या बनेगा यहाँ पर सोलह नंबर का ऑप्शन बनेगा क्या, यहाँ पर बनेगा डी नंबर, बेसिर पैर की बातें करने वाले को डपोर शंख कहा जाता है। क्लियर हो गया है इतना पॉइंट सभी का। चलिए अगला बताइए सरयूर में संधि कौन सी है, चलिए सभी लोग जवाब दीजिएगा, कह रहा आपसे सरयूर में संधि कौन सी है, देखिए सरयूर में अगर हम आपसे बोलें कि इसे तोड़िए तो आप क्या कहेंगे कि सबसे पहले इसे तोड़िए तो एक निकलेगा सरयू, क्या निकलेगा? सरयू निकलेगा, प्लस क्या निकलेगा? ऊर्मि निकलेगा, ऊर्मि। अब आप ही बताइए बड़ा ऊ यहाँ है, बड़ा ऊ यहाँ पर है, मतलब ये आपकी दीर्घ स्वर संधि है, तो दीर्घ कहाँ मिल गया है? ऑप्शन ए नंबर पे मिल चुका है। अगला बताना है, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, वाक्यांश के लिए एक शब्द आपको बताना है, संबंधित कौन सा जोड़ा गलत दिया गया है, कौन सा जोड़ा गलत दिया गया है आपको बताना है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर पॉइंट कह रहे जिसका इलाज कठिन हो उसे बोलते हैं दुसाध्य, है ना। और इसके बाद दिया गया है कि जो मनुष्यता से दूर हो उसे बोलते हैं अमानुषिक, जो कम खर्च करने वाला हो उसे अल्पव्ययी कह रहे हैं। होता क्या है? अल्पव्ययी नहीं होता है, मितव्ययी होता है। क्या होता है? मितव्ययी होता है, मतलब सी वाला ऑप्शन यहाँ पर गलत दिया गया है। देखो असाध्य और दुसाध्य दोनों एक दूसरे के क्या है? पर्याय हैं। क्या? असाध्य और दुसाध्य दोनों के ही क्या है? ये पर्याय है, क्योंकि काफी लोग यहाँ पर गलतियाँ कर रहे हैं। तो आपको बता दें दुसाध्य का पर्यायवाची असाध्य होता है, अर्थात यहाँ पर असाध्य बोलिए या दुसाध्य दोनों का मतलब एक ही हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर अल्पव्ययी नहीं होता है, यहाँ पर होता है मितव्ययी होता है, जो कम खर्च करने वाला होता है उसे मितव्ययी कहते हैं। समझ गए होंगे आप सभी लोग, ठीक है। चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है। उससे पहले आपको बता दें कि अगर अभी तक हमारे ऐप से नहीं जुड़े हैं, जो कि हमारा ऐप है Dev gk tricks, जहाँ पर आपको ग्रामीण परिवेश की पीडीएफ कुछ इस प्रकार से यहाँ पर बनाई गई है, अच्छे से यहाँ पर टाइप किया गया है, जो एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है वो भी यहाँ पर आपको अच्छी तरीके से हमने हाईलाइट कर दिया है। क्या एग्जाम में पूछा जाता है, क्या नहीं पूछा जाता है, खतौनी में होने वाले परिवर्तन को लाल रंग की स्याही से तो हमने उसी प्रकार से डिजाइन किया है ताकि आपको दिक्कत ना हो, ठीक है। तो हमारे ऐप से जुड़ सकते हैं। यहाँ पर मात्र नाइन्टी नाइन रुपए में सात सौ पच्चीस आपकी एमसीक्यू भी है और कंप्लीट थ्योरी है, आपकी योजनाएँ भी हैं, छह प्रीवियस ईयर सॉल्व पेपर भी आपको इसी में दिए गए हैं, ठीक है। मात्र 99 में ये पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं यूपीजीके के उनचास में। चलिए अगला पॉइंट आपसे दिया गया है, निम्नलिखित में से कड़वा का तत्सम शब्द क्या होता है? ये बताइए कड़वा का तत्सम क्या होता है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, ठीक है, ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है, या आप लोगों प्ले स्टोर से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं Dev gk tricks. चलिए यहाँ पर बताना है कि निम्नलिखित में से कड़वा का तत्सम शब्द में से क्या होगा उन्नीस नंबर में। कड़वा का जो तत्सम होता है, कड़वा का तत्सम होता है कटु, कटु मतलब ऑप्शन हो गया यहाँ पर डी नंबर बिल्कुल राइट हो जाएगा, कटु हो जाएगा। ऋग्वेद का संधिविच्छेद बताइए, सभी लोग जवाब दीजिएगा। यहाँ पर बताइए ऋग्वेद का संधिविच्छेद क्या है। चलिए ऋग्वेद, तो देखो गा का परिवर्तन का में हो जाता है, गा का परिवर्तन का में होता है और का वाला एक ही ऑप्शन दिया गया है ऋक धन वेद, क्या बनेगा? ऋक धन वेद, इसका आंसर बिल्कुल से राइट हो जाएगा। इस प्रकार से ये व्यंजन संधि ऑप्शन है ए नंबर। अगला है कि वर्तनी शुद्ध बताना है और आज इसकी वर्तनी आप लोग पहले जवाब देंगे, बाद में इसका हम लोग जवाब देंगे। पहले आप लोग बताइए कि इसमें से कौन सी वर्तनी यहाँ पर शुद्ध दी गई है। आविष्कार, देवर्षि, निशब्द और जामाता। चलिए देखिए भाई यहाँ पर जो दिया गया है क्या आपका दिया गया है आविष्कार, ए वाला ऑप्शन ये बिल्कुल राइट है, क्योंकि देवर्षि होता है वह में बड़ा की मात्रा नहीं होती है, निशब्द में यहाँ पर विसर्ग लगा होता है और जामाता मतलब जो दामाद होता है तो जा होता है बड़ा जा जा माता, मतलब सभी में बड़ा आ की मात्रा लगी होती है। तो इसका जो ऑप्शन जाएगा वो आपका भाई ए नंबर इसका राइट हो जाएगा भाई, जिसका भी ऑप्शन आया है ए नंबर। अगला बताइए, कह रहा आपसे आखिर एक दिन अत्याचार का भी अंत होता है और अत्याचारी अपने दुष्कर्मों के लिए स्वयं क्या करता है, स्वयं स्वयं सिर धुनता है, मतलब अपने कर्मों पर फूट फूट के रोता है, अर्थात अपना सिर धुनता है। तो यहाँ पर जो इसका अर्थ निकलेगा वो स्वयं के लिए ही अर्थ निकलेगा। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको एक मुहावरा दिया गया है तो डायरेक्ट आपको फूट फूट कर रोना नहीं लगाना है, यहाँ पर लगाना है क्या है, सिर धुनना लगाना है, क्योंकि यहाँ पर मुहावरे के अनुसार आपको जवाब देना है, मुहावरे के अनुसार जवाब देना था, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा है, कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली, लोकोक्ति का सही अर्थ इनमें से क्या होगा? कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली, तेईस को ऑप्शन बताइए क्या हो जाएगा। तो देखो भाई यहाँ पर होता है कि कोई विशिष्ट आदमी है, है ना, और एक सामान्य व्यक्ति है, इसकी तुलना के बारे में दिया है। तो विशिष्ट और सामान्य व्यक्ति की तुलना, जो कि ऑप्शन यहाँ पर ए नंबर जिसका भी ऑप्शन आया है बिल्कुल राइट बनेगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि किसी के पास रखी हुई दूसरे की वस्तु के लिए एक शब्द का निर्माण करिएगा। मान लीजिए आपके पास कोई वस्तु रखी हुई है दूसरे की, उसे आप लोग क्या कहेंगे? वसीयत कहेंगे, धरोहर कहेंगे, संरक्षण कहेंगे या रिक्त कहेंगे? चलिए यहाँ पर जवाब देना है, आपका आंसर क्या हो जाएगा। लगभग सभी का जवाब सही है, लेकिन कुछ लोगों ने यहाँ पर गलत जवाब दिया है। याद रखिए इसका जो राइट आंसर बनेगा यहाँ पर हो जाएगा आपका बी नंबर, धरोहर होती है। जैसे मुगल काल की बनाई गई बहुत ही आज की जो इमारतें हैं वो एक धरोहर होती हैं, और उन धरोहर को संरक्षण प्रदान करना ये सरकार का कर्तव्य होता है। तो इन्हें हम लोग धरोहर कहते हैं। क्या धरोहर कहते हैं? वसीयत क्या होता है? जैसे आपके आने वाली पीढ़ी को आप वसीयतनामा करा देते हैं, वो वसीयत होता है, है ना, क्लियर है ना। तो यहाँ पर आंसर आपका बी वाला हो जाएगा। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है, तद्भव से तत्सम बनने का सही शब्द युग्म को चिन्हित करना है। मतलब तद्भव से तत्सम जो ऑप्शन सही होना है वो बताइए क्या हो सकता है। सुई का होता है सुइया या सूची कह सकते हैं, ग्वाल का ग्वाल हो गया, और इसके बाद दिया गया है गंवार। तो देखिए भाई यहाँ पर जो आपका चंद की बिंदी है ये तद्भव हो गया, ग्रामीण इसका तत्सम हो गया, मतलब जो ऑप्शन आपका सही वाला है वो आपका ये हो गया। क्यों? क्योंकि सुई का होता है सूची होता है, क्या होता है? सूची होता है, इस कारण से ये वाला आपका सही आपका दिया गया है, ठीक है। यहाँ पर अच्छी नहीं आपका अच्छी होता है, मतलब छा में छोटी की मात्रा होती है। तो भैया जो लोग दिमाग लगा रहे हैं ना कौन सा डी वाला, तो भाई आंख का अच्छी होता है, अच्छी नहीं होता है, मतलब यहाँ पर अच्छी होता है, क्लियर है ना, अच्छी होता है ऐसे लिखते हैं भाई। बहुत लोग अभी भी कह रहे हैं डी भी हो तो हो सकता है, डी भी हो सकता है, ऐसा कैसे हो सकता है? देखिए यहाँ पर अच्छी होता है ना कि अच्छी होता है, समझ में आ गया ना। तो इसका जो ऑप्शन आपका सही है वो आपका सी वाला सही दिया गया है, क्लियर हो गया, समझ में आ गया। चलिए आगे आइए, अगला क्वेश्चन दिया गया है। चलिए क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन कंप्यूटर के किसी एक घटक के दूसरे घटक तक विभिन्न कमांड या कंट्रोल सिग्नल प्रसारित करता है। मतलब ये कह सकते हैं कि कंप्यूटर के किसी एक घटक से दूसरे घटक तक विभिन्न कमांड और कंट्रोल सिग्नल प्रसारित होते हैं, किसके माध्यम से होते हैं, ये आपसे पूछा गया है। तो देखो इसका जो ऑप्शन बनेगा वो आपका डी हो जाएगा, कंट्रोल जो बेस होता है, कंट्रोल बस होता है, इसका जो ऑप्शन बनेगा इक्यावन में वो आपका डी वाला हो जाएगा, कंट्रोल बस हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, क्या आपसे निम्नलिखित में से किस मेमोरी की सबसे अधिक डेटा स्पेस स्पीड होती है। मतलब ये कह सकते हैं जो आपकी जो आपकी कह सकते हैं सबसे अधिक डेटा स्पेस होती है वो किसकी होती है। यहाँ पर आंसर बावन नंबर में बावन का ऑप्शन हो जाएगा जो आपकी मेमोरी होती है कौन सी होती है।
चलिए, रैम होती है, कैसे मेमोरी होती है, फ्लैश मेमोरी होती है या डीवीडी? कैश मेमोरी बिल्कुल सही है। यहाँ पर जो ऑप्शन है आपका बी नंबर हो जाएगा, आपका कैश मेमोरी इसे कहते हैं। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा आपसे किसने इंग्लैंड के चार्ल्स द्वितीय को ब्रिंगोजा की कैथरीन से विवाह में बंबई दहेज में दिया था? यहाँ पर देखिए कह रहा है किसने इंग्लैंड के चार्ल्स द्वितीय को बेंग्रोजा की कैथरीन से विवाह में पुर्तगा बंबई दहेज दिया था। तो भाई किसने दिया था? आप सभी को पता है पुर्तगालियों ने दिया था। पुर्तगालियों जिसका ऑप्शन है बिल्कुल लगभग सभी का सही दिया गया है। अगला पॉइंट दिया गया है कि विश्व पर्यावरण दिवस 2021 की थीम निम्नलिखित में से कौन सी थी? विश्व पर्यावरण दिवस पांच जून को मनाते हैं, इसकी थीम आपसे पूछा जा सकता है। यहाँ पर चौवन का जो ऑप्शन है वो आपको हो जाएगा कौन सा, ए नंबर आपका बनेगा, पारिस्थितिकी तंत्र की बहाली। यहाँ पर जो ऑप्शन है आपका चौवन नंबर में वो आपका ए नंबर इसका राइट बनेगा, पारिस्थितिकी तंत्र की बहाली। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे मराठों की निम्नलिखित किस शासक शाखा ने अंतिम पेशवा बाजीराव द्वितीय को पराजित किया था? चलिए इसको भी जवाब दीजिए, थोड़ा सोच समझ के जवाब देना है। मराठों की निम्नलिखित किस शासक शाखा ने अंतिम पेशवा बाजीराव द्वितीय को पराजित किया था? अर्थात मराठों की अंतिम ये शाखा थी और उसी ने पेशवा बाजीराव द्वितीय को पराजित किया था। यहाँ पर जो ऑप्शन है वो आपका कौन सा बनेगा? देखिए पचपन नंबर में पचपन का ऑप्शन बनेगा सी नंबर, ये आपके होलकर ने पराजित किया था। होलकर के यहाँ पर ऑप्शन बनेगा, यहाँ पर सी नंबर होलकर ने। आगे बढ़ते हैं, भोसले तो वो उनके कह सकते हैं उत्पत्ति है, है ना, ये भोसले जो लोग आ रहे हैं भाई वो आपके आपकी उत्पत्ति उनकी हुई है वहां से। अगला बताइए, उसी से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया है, शिवाजी और बाजीराव प्रथम के बीच एक उभयनिष्ठ विशेषता जिसने युद्धों में उनकी सफलता सुनिश्चित की। अर्थात शिवाजी के समय में और बाजीराव प्रथम के एक उभयनिष्ठ मतलब कॉमन एक चीज रही है जिसकी वजह से उनकी सफलता सुनिश्चित हो सकी थी। तो ये था आपके क्या, छापा मार जो युद्ध पद्धति थे। तो छापा मार युद्ध पद्धति शिवाजी और बाजीराव प्रथम के समय ये कॉमन थी और इसी युद्ध पद्धति की वजह से ये क्या थे भाई, सफल थे। ऑप्शन बनेगा आपका डी नंबर है, राइट हो जाएगा। अभी इसका उदाहरण आपने देखा होगा यूक्रेन और रूस का जो युद्ध हुआ, इसमें से जो यूक्रेन सेना थी वो छापा मार युद्ध कर रही थी, मतलब छिपकर अचानक वार कर रही थी, ये छापा मार कहा जाता है। तो इसका साक्षात उदाहरण यूक्रेन के सेनाओं के बीच में देखने को मिला था। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला है कि वह ज्वालामुखी जिसे भू भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है उसे किस नाम से जाना जाता है? चलिए, वह ज्वालामुखी जिसे भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है उसे किस नाम से जाना जाता है? तो भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है स्ट्राम्बोली को, जो कि ऑप्शन आपका है यहाँ पर ए नंबर है। अब देखिए जो आपका ये स्ट्राम्बोली है वो भूमध्य सागर में काफी लंबी दूरी तक फैला हुआ है और ये एक सक्रिय ज्वालामुखी है जिसमें धुआं और आपकी आग की लपटें लगातार निकलती रहती हैं, जिसके कारण आपके भूमध्य सागर में प्रकाश देखने को मिलता है। इसी कारण से इसे भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा है, वह नदी जो तीन बार दो धाराओं में विभक्त हो जाती है, और कुछ मील आगे जाकर पुनः मिल जाती है और इस प्रकार श्रीरंगपट्टनम, शिव समुद्रम और श्रीरंगम के द्वीपों का निर्माण करती है। अब आप बता सकते हैं तुक्का लगाकर भी, क्योंकि आपको पता है कि जो कावेरी नदी है शिव समुद्रम एक जलप्रपात का निर्माण भी करती है। तो शिव समुद्रम का जो प्रपात का निर्माण करती है वो आपकी कावेरी ही करती है। तो आपका ऑप्शन क्या बन गया, बी नंबर इसका राइट बन गया। तो आसानी से थोड़ा सा दिमाग लगाते हैं तो तुक्का लगाकर भी जवाब लगा सकते थे। आगे बढ़ते क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि भारत के किस राज्य की राजधानी को जीवन यापन सुगमता सूचकांक 2020 में पहली रैंक प्राप्त हुई थी? ये जीवन यापन के लिए पहली रैंक प्राप्त हुई थी। ये आपका कौन है, वो भी 2020 का ये आपका है। देखिए 59 में ये है आपका बेंगलुरु, जो कि कर्नाटक, इसको ऑप्शन बनेगा, यहाँ पर सी नंबर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि सन 1903 में भारतवर्ष की प्रथम चीनी मिल की स्थापना कहां पर की गई थी? हमने आपको यूपीजीके में बहुत बार पढ़ाया है कि ये आपकी 1903 में भारतवर्ष की प्रथम चीनी मिल है, स्थापना हुई थी आपके प्रतापपुर, जो कि आपके देवरिया में। तो आपका पहला इसका ऑप्शन आपका राइट हो गया है। ठीक है ना भाई, सभी का जवाब बिल्कुल सही है। भाई जो लोग अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक शेयर साथ साथ में करिए, तो हमें भी अच्छा लगे और आप लोगों को भी अच्छा लगना चाहिए। ठीक है ना, तो आप लोग भी सपोर्ट करते रहिए। आप लोग भाई जो लोग बाद में जुड़े हैं तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। देखिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित संविधान संशोधन में से किसके द्वारा सिक्किम को विधिवत भारत संघ में एक पूर्ण राज्य के रूप में सम्मिलित किया गया था? तो देखो भाई यहाँ पर जो सिक्किम है इसको भारत संघ में पूर्ण राज्य का दर्जा मिला, ये किसके माध्यम से हुआ था, ये कौन सा था? तो आपका छत्तीसवें नंबर जो कि ऑप्शन बनेगा कौन सा, यहाँ पर छत्तीसवें नंबर संशोधन में हुआ था, ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर है राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नागरिकता अधिनियम 1955 के अंतर्गत पंजीकरण द्वारा भारतीय नागरिकता प्राप्त करने के लिए भारतीय मूल के व्यक्ति को भारत में कितने वर्ष बिताने होंगे? तो देखो भाई कम से कम उसको सात वर्ष का निरंतर, मतलब सात वर्ष, वह नागरिक जो सात वर्ष निरंतर कालावधि के लिए भारत के बाहर मामूली तौर से निवासी रहा हो, है ना, तो इसका जो ऑप्शन है आपका ए नंबर राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला है, किस वाद में संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार दिया गया है? किस वाद में संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन का वाद दिया था? देखिए मौलिक अधिकारों में भी संशोधन हो सकता है, ये एक वाद आया था, अर्थात ये केस हुआ था, ये केस आपका कौन सा है? तो केशवानंद भारती वाद ये है, ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर राइट हो जाएगा, सी नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहां पर देखिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, विद्युत वितरण में ट्रांसफार्मर का प्रयोग किस लिए किया जाता है? भाई ट्रांसफार्मर जो होता है वो किस लिए होता है? चलिए ये बताइए ट्रांसफार्मर जो होता है क्या करता है? चौसठ का ऑप्शन लॉक करिए, चौसठ का ऑप्शन में से राइट क्या हो जाएगा? तो देखो एसी वोल्टेज में उपचयन और अपचयन के लिए, मतलब यहां पर जो आपका आंसर है वो आपका राइट क्या बन सकता है? चलिए काफी लोग चौसठ का ऑप्शन बी दे रहे हैं, अच्छा भाई यहाँ पर देखिए भाई जो ऑप्शन है आपका आंसर है, यहाँ पर देखिए ऑप्शन जो आपका एसी वोल्टेज में उपचयन या अपचयन करने के लिए होता है, वोल्टेज को हाई और लो करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, याद रखिएगा। डीसी और एसी मत लगाइएगा, तो इसको ऑप्शन बनेगा यहाँ पर डी नंबर हो जाएगा, ठीक है। चलिए, और कोई क्वेश्चन में दिक्कत है क्या भाई? केशवानंद लगा दिया है ना। चलिए अगला बताइए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है। देखो भाई यहां पर दिया गया है कि किस वाद में संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार दिया गया था, बल्कि जो लोग यहां पर बता रहे हैं क्या, गोलकनाथ बना पंजाब राज्य में उच्चतम न्यायालय में शंकरी प्रसाद और सज्जनवाद के विपरीत विपरीत संसद द्वारा मूल अधिकारों में संशोधन पर रोक लगाने का निर्णय दिया गया था। याद रखिएगा जो आपके गोलकनाथ बनाम पंजाब है, इसने संसद द्वारा मूल अधिकार में संशोधन के लिए विपरीत दिया था, अर्थात इस पर रोक लगा दिया था, इस पर रोक लगा दिया था। चलिए यहां पर बताइए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि साइकिल के ट्यूब गर्मियों में अधिकतर क्यों फटते रहते हैं। चलिए यहां पर जवाब दीजिएगा कि साइकिल के ट्यूब गर्मियों में अधिकतर क्यों फटते हैं। यहां पर पैंसठ का ऑप्शन में से क्या हो जाएगा। चलिए जी, हम बच्चों के नाम नहीं लेते हैं, हम बच्चों के नाम नहीं लेते हैं, हम पिताजी और मम्मी के नाम लेते हैं, क्योंकि बच्चों के नाम लेने से बच्चे सिलेक्शन नहीं पा जाते हैं। क्यों भाई, बच्चों का नाम लेने से बच्चे सिलेक्शन नहीं हो जाते हैं, बच्चों का नाम लेने से उनका हम प्रोत्साहन नहीं बढ़ाते हैं, क्योंकि बच्चों का नाम लेने से अगर हम सिलेक्शन दिला देंगे ना तो दिन भर नाम लेते रहेंगे आप लोगों की, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखो दिया गया है आपका साइकिल के ट्यूब गर्मियों में अधिकतर क्यों फटते हैं, पैंसठ का ऑप्शन दीजिए। पैंसठ का ऑप्शन क्या बनेगा, पैंसठ का ऑप्शन बनेगा कि गर्मी के कारण ट्यूब में उपस्थित वायु फैलती है और इस फैलाव के कारण ट्यूब क्या होते हैं, फट जाते हैं। ऑप्शन बनेगा क्या, ए नंबर राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कंप्यूटर साक्षरता का क्या अर्थ होता है। चलिए यहाँ पर बताइए कि कंप्यूटर साक्षरता का क्या अर्थ होता है, छाछठ का जवाब देना है। छाछठ का ऑप्शन क्या हो जाएगा, तो देखो कंप्यूटर क्या, कंप्यूटर साक्षरता कंप्यूटर प्रोग्राम को लिखने की योग्यता है। अगला दिया गया है, कह रहा है कंप्यूटर क्या कर रहा, क्या कर सकता है और क्या नहीं, इस बात की जानकारी होना। मतलब यहां पर जो आपका है आंसर आपका बी हो जाएगा, कंप्यूटर क्या कर सकता है और क्या नहीं, इस बात की अगर जानकारी है तो समझो कंप्यूटर में आप लोग क्या है निपुण हैं, तो ऑप्शन क्या बनेगा, बी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन नहीं है। चलिए बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन नहीं है। रासायनिक परिवर्तन नहीं है आपको बताना है। लोहे में जंग लगना ये तो केमिकल रिएक्शन होता है, दूध का दही में परिवर्तन ये भी है, जल का वाष्प में बदलना ये भौतिक प्रक्रिया है। तो ऑप्शन क्या बनेगा, सी नंबर इसका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला है वृक्क अर्थात जो किडनी होती है, जब काम करना बंद कर दे तो मनुष्य रक्त में विषाक्त तत्वों को पृथक करने के लिए कौन सी विधि काम में लाई जाती है? अर्थात जो आपकी किडनी होती है वो रक्त को शुद्ध करने में सक्षम नहीं है, अर्थात रक्त को शुद्ध नहीं कर पाती है, तो आपको कृत्रिम तरीके से डायलिसिस करवाना पड़ता है, अर्थात खून का शुद्धिकरण करवाना पड़ता है। पंद्रह दिन एक महीने में इसका शुद्धिकरण होता है और इस प्रक्रिया को बोला जाता है डायलिसिस। ऑप्शन बनेगा ए नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे यहाँ पर कि भारत सरकार ने कतिपय शर्तों के साथ देश में स्वर्ण आभूषणों पर हॉलमार्क चिन्ह को अनिवार्य कर दिया है, यह किस दिनांक से प्रभावी है? जो आपके सोने अर्थात आभूषण है उनमें हॉलमार्क चिन्हित किया गया है, मतलब अनिवार्य भी कर दिया है, और कब से ये डेट है आपकी याद रखिए 16 जून 2021 से। यहाँ पर ऑप्शन है आपका डी नंबर है राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना किसका परिणाम था? जो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष बनी, आईएमएफ बनी, ये किसका परिणाम था? तो देखो इसकी स्थापना 1944 में थी, काम करना 45 में हुआ था। इसमें से विभिन्न देशों के सरकार के 45 प्रतिनिधियों ने यहाँ पर भाग भी लिया था। यहाँ पर जो आपका आंसर है 70 नंबर में वो आपका बी हो जाएगा। ये था आपका ब्रेटन वुड सम्मेलन। कौन? ब्रेटन वुड सम्मेलन। इसका जो राइट आंसर है वो आपका बनेगा बी नंबर है, राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है केंद्रीय क्षेत्र में अनुसूचित रोजगारों में लगे कामगारों पर लागू परिवर्तनशील महँगाई भत्ता के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? देखो भाई चारों ऑप्शन पढ़ने पड़ेगा तभी आपको समझ में आएगा, ऐसे समझ में नहीं आने वाला है। ठीक है, चलिए इकहत्तर वाले में देखिएगा। पहला पॉइंट क्या कह रहा है कि परिवर्तनशील महँगाई भत्ता श्रम ब्यूरो द्वारा आकलित औद्योगिक श्रमिकों के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के औसत के आधार पर संशोधित किया जाता है। पहला पॉइंट सही दिया गया है। दूसरा पॉइंट इसका गलत है, याद रखिए परिवर्तनशील महँगाई भत्ता राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा अगणित औसत उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आधार पर किया जाता है, तो ये ऑप्शन गलत है। तीसरा ऑप्शन दीजिए, केंद्रीय श्रम मंत्रालय ने 1 अप्रैल 2021 से प्रभावी संशोधित परिवर्तनशील महँगाई भत्ता दरें अधिसूचित की है, तो ये भी सही है। परिवर्तनशील महँगाई भत्ता दरों में हालिया संशोधन हेतु जुलाई से दिसंबर 2020 की अवधि के दौरान यहाँ पर प्रयुक्त किया है, तो ये भी सही है। तो इसका ऑप्शन भी आपका गलत दिया है। स्क्रीनशॉट लीजिएगा। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है डिजिटल इंडिया के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य दिया गया है? ये बताइए डिजिटल इंडिया है क्या? डिजिटल इंडिया जो है यह है क्या, बताइए। यहाँ पर देखिए पहला पॉइंट आपसे दिया गया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मई 2023 तक देश के 6 लाख गांवों को ब्रॉडबैंड से जोड़ने का लक्ष्य रखा है। भाई ये पॉइंट बिल्कुल सही दिया गया है। दूसरा दिया है गांवों में ब्रॉडबैंड सेवाएँ उपलब्ध कराने हेतु भारत नेट परियोजना संचार निगम द्वारा क्रियान्वित की जा रही है, तो बी वाला आपका गलत है। सी दिया गया है, कह रहा है उमंग एक सभी बड़ी सरकारी योजनाओं को आपस में जोड़ता है। ये जो आपका ऐप है तो इसका जो ऑप्शन है आपका ए और सी, इसके ऑप्शन राइट हो जाएँगे। बहत्तर का जो ऑप्शन है वो आपका डी वाला हो जाएगा, ए और सी ये आपके ऑप्शन इसके हो जाएँगे डिजिटल इंडिया। अगला क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पर कह रहा है आपसे कि तेईस मार्च सॉरी इकतीस मार्च 2021 की स्थिति के अनुसार विश्व के किस देश के पास अधिकतम अधिकृत स्वर्ण स्टॉक है?
स्वर्ण जो भंडार है वो किसके पास है पूछा गया है। तो ये बताइए कि स्वर्ण भंडार जो आपका है ये 31 मार्च 2021 के स्थिति के अनुसार है और इसमें से जो संयुक्त राज्य अमेरिका है, ऑप्शन सी इसका आंसर है, राइट हो जाएगा, सी नंबर है, राइट बनेगा सी नंबर अमेरिका। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, फरवरी 2021 में किस देश में बीबीसी वर्ल्ड न्यूज के प्रसारण पर प्रतिबंध लगा दिया गया है? फरवरी 2021 में किस देश में बीबीसी वर्ल्ड न्यूज के प्रसारण पर प्रतिबंध लगा दिया गया है? तो देखो भाई ये है आपका कौन, आपका चीन, जो कि ऑप्शन बनेगा ए नंबर। अर्थात चीन ने बीबीसी वर्ल्ड सर्विस टेलीविजन को चीन के भीतर प्रसारण करने से प्रतिबंध कर दिया है। ठीक है, ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर है। और अगला क्वेश्चन आपसे दिया है, अंकटाड की 21 जून 2021 को जारी एक रिपोर्ट के अनुसार कैलेंडर वर्ष 2020 में विदेशी प्रत्यक्ष निवेश अप्रवाह के मामले में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? मतलब जो आपका विदेशी विदेशी प्रत्यक्ष निवेश हुआ है उसके मामले में विश्व का कौन सा स्थान है, भारत नंबर, भारत का पूछा गया है। तो देखो भाई यहाँ पर उछाल आया है, 19% का उछाल आया था, तो इसमें से आपका जवाब जो बनेगा ए हो जाएगा पांचवा, इसका आंसर बनेगा क्या, ए नंबर हो जाएगा पांचवा बन जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, स्वतंत्रता का प्रारंभ धरातल से होना चाहिए, प्रत्येक गांव एक छोटा गणराज्य होना चाहिए जिसके हाथ में सभी अधिकार हों, यह कथन किसने दिया है? यह जो कथन है यह दिया किसने है? तो नोट करिए यहाँ पर छिहत्तर का ऑप्शन बी हो जाएगा, ये गांधी जी है, अर्थात गांधी जी के द्वारा एक कथन दिया गया था कि स्वतंत्रता का प्रारंभ धरातल से होना चाहिए, प्रत्येक गांव एक छोटा गणराज्य होना चाहिए जिसके हाथ में सभी अधिकार हों। ये जो शब्द दिया है वो आपके महात्मा गांधी ने, ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पर बी नंबर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर कह रहा है सरकारी धन का लाभ जनता को रुपए एक में से 20% ही मिल पाता है, यह कथन किसका है? अर्थात ये कह सकते हैं जो सरकारी धन है, सरकारी धन है तो सरकारी धन का लाभ जनता को रुपए एक में से मात्र 20% ही मिल पाता है। यह शब्द किसने कहा है, ये जवाब दीजिएगा। तो देखो भाई ये शब्द जो आपका 77 है बिल्कुल सही जवाब है, राजीव गांधी ने कहा था। ये जवाब राजीव गांधी ने कहा था, बिल्कुल सही बात कहा है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है। देखिए अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया है कि सरकार कृषि आधारित व्यवसाय के द्वारा आय प्राप्त करने के लिए किसानों द्वारा गठित सहकारी समितियों को अनुदान प्रदान करती है, परंतु किसान को अनुदान का लाभ लेने के लिए आवेदन कहां पर करना पड़ेगा? मतलब अगर किसान जो है उनको लाभ लेना है तो वो अनुदान कहां पर करेंगे? तो देखो भाई यहां पर 78 का जो ऑप्शन है आपका ये हो जाएगा लघु किसान कृषि व्यवसाय संघ में करना पड़ेगा। फिर से क्वेश्चन पढ़ देते हैं कि सरकार कृषि आधारित व्यवसाय के द्वारा आय प्राप्त करने के लिए किसानों द्वारा गठित सहकारी समितियों को अनुदान प्रदान करती है, परंतु किसान को अनुदान का लाभ लेने के लिए आवेदन कहां करना पड़ेगा? तो लघु किसान कृषि व्यवसाय संघ में करना पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है। देखिए आपसे अगला क्वेश्चन है कि गांवों में खासतौर पर भूमिहीन मजदूरों, लघु और सीमांत किसानों, महिलाओं को रोजगार प्रदान करने तथा उनकी पारिवारिक आय बढ़ाने में कौन से उद्योग सहायक हैं?
तो भाई ऐसे उद्योग में कौन से सहायक हो जाएँगे बताइए। 79 का ऑप्शन दीजिएगा। तो देखो यहाँ पर दिया गया है, आपसे दिया गया हस्तशिल्प उद्योग, फिर बीड़ी उद्योग दिया है, पशुपालन, डेयरी विकास, मत्स्य। तो देखो ज्यादा से ज्यादा फोकस किस पर है, ज्यादा से ज्यादा किस पर है, तो आपके सी वाले में ऑप्शन है कि पशुपालन भी होता है, डेयरी उद्योग भी आपका है, मत्स्य पालन भी है। यहाँ पर परिवारिक आय को बढ़ाने के लिए अब सरकार यहाँ पर देखो पशुपालन, डेयरी विकास, मत्स्य पालन, ऑप्शन क्या बनेगा, सी नंबर इसका राइट हो जाएगा। अब जो लोग दिमाग लगा रहे हैं ए और बी, तो आप ही बताइए कि भाई बीड़ी उद्योग पर बढ़ावा दे रहे हैं क्या, ये बताइए क्या बीड़ी उद्योग पर बढ़ावा दे रहे हैं, ये बताइए <clears throat> क्या बीड़ी उद्योग पर दे रहे हैं? अगर बीड़ी उद्योग होता तो भाई ये इसके हिसाब से तो डी वाला तो गलत हो गया, सिर्फ हस्तशिल्प पर तो फोकस हो नहीं है, तो इसका ऑप्शन क्या होगा, यहाँ पर सी वाला ऑप्शन हो जाएगा, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है। देखो कभी कभी क्या होता है, क्वेश्चन को ऑप्शन के अनुसार से समझना पड़ता है और ऑप्शन के अनुसार जवाब देना पड़ता है। अगला क्वेश्चन है कि कृषि और ग्रामीण क्षेत्रों में विकास के लिए काम करने वाला सबसे बड़ा बैंक कौन सा है? कृषि और ग्रामीण क्षेत्रों में विकास के लिए काम करने वाला सबसे बड़ा बैंक इनमें से कौन सा है? तो देखो भाई यहाँ पर है आपका नाबार्ड बैंक। क्या है भाई? नाबार्ड, जिसे कहते हैं राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक। इसका पूरा नाम क्या है? राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक इसका पूरा नाम है। तो ऑप्शन बनेगा आपका बी नंबर है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, जिला ग्राम्य विकास अधिकरण का क्या कार्य है? जो जिला ग्राम्य विकास अधिकरण होता है इसका कार्य क्या होता है? तो देखो भाई इसका कार्य यहाँ पर जो दिया गया है कौन सा, डी नंबर, वो सही है। मतलब कि ग्रामीण विकास के लिए योजनाएं बनाना, शासन से प्राप्त अनुदान का ग्राम पंचायतों को आवंटन करना, विकास परियोजनाओं को अनुमोदन करना, ये सभी कार्य जो होते हैं ये आपके जिला ग्राम विकास अधिकरण का होता है। ऑप्शन बनेगा क्या, डी नंबर आपका हो जाएगा। खाद्य भंडार के लिए स्थानों का आवंटन, जन्म, मृत्यु, विवाह, अन्य अभिलेखों के रखरखाव का पंजीकरण भी इन्हीं के अंतर में आता है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन बनेगा आपका डी नंबर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला है कि किसी समूह की गुप्त सूचनाओं को प्राप्त करने के लिए निम्नलिखित में से अवलोकन का कौन सा प्रकार अधिक उपयुक्त होता है? मतलब कोई आपका ऑर्गेनाइजेशन है या कोई आपका समूह है, उसकी गुप्त सूचनाओं को प्राप्त करने के लिए कौन सी विधि सबसे ज्यादा सही है, ये इनमें से ऑप्शन में बताइए। तो ये होती है सहभागी अवलोकन। क्या होती है? सहभागी अवलोकन होता है कि आप उस गैंग में शामिल हो जाइए और उस गैंग में आप शामिल हो जाएंगे, इसके बाद उसकी पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी, है ना। तो यहाँ पर ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी नंबर इसका राइट बनेगा। और अगला क्वेश्चन आपसे दिया है, अध्ययन विषय से संबंधित वास्तविक तथ्य एकत्रित करके जब उनकी विवेचना व्यवस्थित रूप से की जाती है तो ऐसे अनुसंधान अभिकल्प को क्या कहा जाता है? एक चैप्टर है, याद रखिए, जो ये चैप्टर जो क्वेश्चन पढ़ रहे हैं ये आपके सिलेबस में एक चैप्टर है, ठीक है, जिसमें समाज के बारे में आपको पूरा पढ़ना पड़ेगा, उसी से ये क्वेश्चन है, याद रखिएगा। तो देखो यहाँ पर तिरासी का जो ऑप्शन है वो आपका भी हो जाएगा वर्णनात्मक बनेगा। क्या हो जाएगा? वर्णनात्मक बनेगा। तो इसको नोट करिए, एक बार हम आपको फिर से पढ़ बता देते हैं। अध्ययन विषय से संबंधित वास्तविक और तथ्य एकत्रित करके जब उसकी विवेचना व्यवस्थित रूप से की जाती है तो ऐसे अनुसंधान विकल्प को वर्णनात्मक कहा जाता है। ऑप्शन बनेगा आपका बी नंबर। अगला क्वेश्चन एक आपको और दिया गया है, इसी रिलेटेड है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन दिया गया है कि ग्रामीण क्षेत्र के अनुसूचित जाति के पास, ग्रामीण क्षेत्र के अनुसूचित जाति अर्थात एससी के पास कृषि भूमि बहुत कम है, जो उसकी सुरक्षा हेतु क्या उपाय किया गया है। मतलब जो अनुसूचित जाति है, है ना, अनुसूचित जनजाति है, माफ करिए यहाँ पर अनुसूचित जनजाति मतलब एसटी की बात हो रही है, तो इनके पास जो कृषि है वो बहुत कम है, तो इनकी सुरक्षा के लिए क्या उपाय किया गया है, इनकी सुरक्षा कैसे हो सकती है। तो देखो यहाँ पर जो आपका सुरक्षा हो सकती है वो आपके डी वाले ऑप्शन से कि गैर अनुसूचित को हस्तांतरण जिलाधिकारी की आज्ञा से ही होगा। मतलब जो गैर अनुसूचित है उसका अपना हस्तांतरण कर दें, अपना जो भाग है उसको दे दें, और ये अधिकार जिलाधिकारी की आज्ञा से ही संभव हो सकता है। चौरासी का जो ऑप्शन बनेगा वो आपका डी नंबर इसका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है क्या आपसे यहाँ पर भारत सरकार द्वारा भारतीय खाद्य निगम एक सार्वजनिक उपक्रम की स्थापना कब हुई थी? मतलब जो आपका दिया गया है एफसीआई की स्थापना, तो एफसीआई की स्थापना जो हुई थी ये कब हुई थी? यहाँ पर देखिए आपका पचासी को जो ऑप्शन बनेगा वो डी नंबर जिसका भी ऑप्शन आ रहा है बिल्कुल सही है। 1965 में देश में खाद्यान्नों विशेष रूप से गेहूं की जो भारी कमी थी उसको देखते हुए खाद्य निगम अधिनियम उन्नीस के अंतर्गत भारतीय खाद्य निगम अर्थात एफसीआई की स्थापना की गई थी। समझ में आ गया? आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, लैंड रिकॉर्ड्स मैनुअल का पैरा का का पचपन वर्णन करता है कि खसरा और चित्र को अनुरक्षित करने के लिए लेखपाल को अपने हलके के प्रत्येक गांव का साल में कितनी बार खेत खेत का दौरा करना पड़ेगा। भाई जो लेखपाल के पास ब्यौरा होता है और हमने बताया है कि उसको हर एक गांव में जाकर खेतों को देखना पड़ता है, ये कितने बार होता है। तो भाई साल में तीन बार ये होता है। याद देखिए ऑप्शन बनेगा आपका बी नंबर जो कि लगभग सभी का सही जवाब आ चुका है। और अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि उत्तर प्रदेश के कह आपसे उत्तर प्रदेश भू राजस्व अधिनियम में खतौनी के स्थान पर किस शब्द का वर्णन किया गया है। चलिए बताइए भाई, खतौनी के स्थान पर किसका वर्णन किया गया है? अच्छा क्वेश्चन है, नोट करिएगा भाई। याद रखिए वार्षिक रजिस्टर होता है। ये हमने अपनी जितनी भी हमारी जो पीडीएफ है, हमारी जो पीडीएफ है Dev gk tricks ऐप में, ये सब चीजें हमने हाईलाइट करके रख दिया है ताकि जो एग्जाम में पूछा जाने वाला जो भी पॉइंट है वो सब आपको समझ में आ रहा है, है ना। तो देखिए जो खतौनी है इसके स्थान पर हम लोग वार्षिक रजिस्टर का प्रयोग करते हैं। याद रखिए तो इसका ऑप्शन जो बनेगा वो आपका ए नंबर राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, देख सकते हैं क्वेश्चन आपसे अगला पूछा है, समादेश क्षेत्र विकास एवं जल प्रबंधन कार्यक्रम वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में प्रारंभ किया गया, परंतु वर्तमान में कौन सी तीन समादेश क्षेत्र विकास परियोजनाएं संचालित की गई हैं? मतलब ये कह सकते हैं कि समादेश क्षेत्र विकास जल प्रबंधन कार्यक्रम जो स्टार्टिंग हुई थी तिहत्तर चौहत्तर में, और वर्तमान में आपकी तीन समादेश क्षेत्र की परियोजनाएं संचालित हैं। इसका जो ऑप्शन है आप सभी लोगों ने बिल्कुल सही लगा दिया है कि शारदा सहायक समादेश, रामगंगा और गंडक, ये तीनों आपकी परियोजनाएं इसमें शामिल हैं। ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा। और आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है। देखिए अगला क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर आ चुका है, कह आपसे कि ग्रामीण इलाकों में सबसे बड़ी समस्या निम्नलिखित में से किसकी है जो गांव के विकास के लिए अत्यंत महत्व की समझी जाती है।
भाई सबसे बड़ी समस्या भी है और गाँव के विकास की सबसे महत्वपूर्ण ये पॉइंट भी है। शहरी गरीबी, सिंचाई की कमी, प्राथमिक शिक्षा का अभाव, स्वास्थ्य सुविधाओं का अभाव। देखिए नवासी नंबर में तो नवासी का ऑप्शन क्या हो जाएगा? प्राथमिक शिक्षा का अभाव। यही तो सबसे बड़ी कमी है। सरकार सभी बच्चों को पढ़ाने पर फोकस कर रही है कि 2030 तक 100 परसेंट सभी लोग प्राथमिक शिक्षा पा सकें। जब पढ़ाई उनके पास होगी तो हर चीज का दिमाग उन लोगों के अंदर आ सकता है। तो यहाँ पर हो जाएगा सी नंबर, प्राथमिक शिक्षा का अभाव है, ये सबसे बड़ी समस्या है। तो आप समझिए आपका सी नंबर। हाँ, बहुत लोग ऐसे होंगे जिनको लगता है कि मेरे गांव में तो बहुत लोग पढ़े लिखे हैं, लेकिन गांव होता क्या है? गांव होता ही क्या है? जब आप ऐसे गरीब एरिया में जाइए जहां पर ना लाइट की समस्या दिक्कत है, ना पानी की व्यवस्था है, ना नेटवर्क की व्यवस्था है। हम जानते हैं दो तीन ऐसे गांव गए हैं तो वहां पर देखा है कि गांव गांव होता क्या है, क्योंकि हमारा गांव अब एक कस्बे के बीच में बस गया है तो गांव नहीं लगता है, वो कस्बा लगता है, है ना। तो यहां पर जो आंसर है वो आपका सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है। चलिए क्वेश्चन आपसे अगला है, कुल खेती क्षेत्र से तात्पर्य क्या है? यहां पर बताइए कुल खेती क्षेत्र से तात्पर्य क्या है, यहां पर बताइएगा। तो देखो यहां पर जो आपका दिया गया कुल खेती क्षेत्र, कह रहा आपसे हमने बताया था जब भी ये क्वेश्चन मिलेगा तो इसका आंसर आपका सी वाला ही सही होगा, बड़ा वाला ऑप्शन होगा। देखो वर्ष में शुद्ध खेती किया गया क्षेत्र प्लस वह क्षेत्र जिसमें एक बार से अधिक खेती की गई हो उसे कहते हैं, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी नंबर है राइट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, खतौनी में लेखपाल परिवर्तन किससे करता है? देखो अभी हमने अपनी पीडीएफ में आपको दिखाया भी था कि हमारी पीडीएफ में हर एक पॉइंट को हाईलाइट किया गया है कि खतौनी में लेखपाल परिवर्तन किससे करता है, तो लाल रोशनाई से या लाल स्याही से करता है। हमने अपनी पीडीएफ में भी आपको इसी प्रकार से लाल रंग से क्लियर कर दिया है, देखा होगा आपने, ठीक है। अगला है समान पक्षी विहार किस जनपद में स्थित है? तो समान पक्षी विहार ये कहां मिलता है? तो आपका ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर आपके मैनपुरी में है। कहां पर है? मैनपुरी, जो कि ऑप्शन सी नंबर हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि आलू रखने के लिए सर्वाधिक संख्या में शीतगृह भारत के किस राज्य में पाए जाते हैं? तो वही आलू को रखते हैं कोल्ड स्टोरेज में, है ना, कोल्ड स्टोर, और ये सबसे ज्यादा है आपके उत्तर प्रदेश में है। याद रखिए उत्तर प्रदेश में आपका जवाब हो जाएगा बी नंबर। और आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है विश्व में चीन के बाद तंबाकू सेवन करने वाला दूसरा सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो देखिए भाई यहां पर आंसर आपका हो जाएगा भारत हो जाएगा। या देखिए भारत तंबाकू का सेवन बहुत करता है। और आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे जरा चिकित्सा मतलब जेरियाट्रिक्स किससे संबंधित है? जरा चिकित्सा है क्या? देखिए भाई पंचानवे का ऑप्शन जरा मतलब होता है बूढ़ा लोग, है ना, तो ये बुजुर्गों के स्वास्थ्य की देखभाल से जुड़ा हुआ है ये शब्द। याद रखिए जरा चिकित्सा का मतलब है बुजुर्गों के स्वास्थ्य की देखभाल से, ऑप्शन बनेगा यहां पर आपका सी नंबर बनेगा। और आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, देख सकते हैं आपके पास क्वेश्चन है, काफी अच्छा क्वेश्चन है।
कि शारदा नहर प्रदेश की सबसे लंबी और सबसे बड़ी और सबसे लंबी प्रणाली है। यह नहर पीलीभीत जिले के बनबासा नामक स्थान पर शारदा नदी <coughs> जिसे काली नदी, महाकाली नदी भी कहते हैं, ये निकाली गई है, परंतु इस नहर की लंबाई कितने किलोमीटर है? हमने बताया था ये उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर है जिसकी सिंचाई क्षमता कितनी है? इसकी सिंचाई क्षमता है बारह हजार तीन सौ अड़सठ किलोमीटर है। याद रखिए इसकी सिंचाई क्षमता है बारह हजार तीन सौ अड़सठ किलोमीटर है, इसलिए उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ी आपकी नहर है। याद रखिए इसका ऑप्शन ए हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है एक थ्रेसर द्वारा दानों का अधिक नुकसान होता है यदि, मतलब आप गेहूं कतराते होंगे तो उसमें अगर थ्रेसर बहुत ज्यादा स्पीड में चला दिया जाए तो जो गेहूं होते हैं उसके गेहूं छोटे-छोटे उड़ जाते हैं और गेहूं का नुकसान हो जाता है। तो याद रखिए सत्तानवे का ऑप्शन बनेगा क्या? कह रहा है इसकी गति अधिक हो, इसकी गति मंद हो, पकी फसल को थ्रेसर में डालने में कमी। तो देखो इसका जो ऑप्शन ए वाला है कि इसकी गति अधिक होती है, जब गति अधिक होती है तो थ्रेसर में जो दाने होते हैं, हल्के दाने होते हैं, वो भूसे के साथ ही उड़ जाते हैं, इस कारण से ये कमी होती है अर्थात नुकसान होता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि व्यक्ति अपने कार्यों का चयन निम्नलिखित में से किस आधार पर करता है। आपने देखा होगा हर प्रकार के व्यक्ति होते हैं और अपना जो कार्य करते हैं वो अपना चयन करते हैं किस आधार पर करते हैं। तो ये आधार क्या होता है? बुद्धि के आधार पर, स्वयं की योग्यता के आधार पर, क्षमता और कुशलता के आधार पर। मतलब ऑप्शन बनेगा आपका डी नंबर है, यहाँ पर राइट हो जाएगा, उपयुक्त सभी के आधार पर ये करता है। हाँ, ये मानने की बात अलग है कि वर्तमान में पढ़े लिखे लोग जो होते हैं वो मजबूरी की वजह से ऐसा काम करने लगते हैं जो नहीं करना चाहिए। जो प्रोफेशनल डिग्री लिए हैं लेकिन उनको आज समोसे बेचना पड़ रहा है, ये तो वर्तमान स्थिति है, लेकिन प्रश्न के अनुसार आपको इसी को आंसर देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। यहाँ पर सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करिए और कुछ इस प्रकार से यहाँ पर आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं। तो भाई हम आपको ऑप्शन में दिखा देते हैं। यहाँ पर दिया है एक्वाकल्चर। एक्वाकल्चर जो दिया है इसका मतलब क्या है? एक्वाकल्चर ये है आपके मत्स्य आपसे हो जाएगा। फ्लोरिकल्चर ये संबंधित है आपके पुष्पों से है, सेरीकल्चर है आपके रेशम से है और विटीकल्चर है आपके अंगूर से है। मतलब ऑप्शन यहाँ पर डी वाला आपका हो जाएगा भाई, डी वाला इसका राइट आंसर डी वाला आपका बनेगा भाई, डी नंबर आपका बनेगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला दिया गया है कि राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद किसके विकास के लिए कार्य करती है? ये बताइए, राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद किसके विकास के लिए कार्य करती है? तो ये विकास है माध्यमिक शिक्षा के लिए। किसके? माध्यमिक शिक्षा। याद रखिए राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद किसके विकास के लिए? तो माध्यमिक शिक्षा के लिए। यहाँ पर ऑप्शन जो है वो आपका सी नंबर है, यहाँ पर राइट हो जाएगा। आपका जवाब हो गया सी नंबर है, राइट हो गया। तो इस प्रकार से टेस्ट पेपर भी कंप्लीट होता है। और आपने अभी तक हमारे ऐप से नहीं जुड़े हैं तो हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। Dev gk tricks हमारा ऐप है, जहां पर कुछ आपकी फ्री पीडीएफ भी आपकी दी गई हैं, कुछ फ्री वीडियो भी आपको दिए गए हैं, हमारी डेमो पीडीएफ भी आपको दी गई हैं और कुछ आपकी पीडीएफ ऐसी हैं जो आपके बहुत ही कम प्राइस में आपको ये प्रोवाइड कराई गई हैं। बहुत ही अच्छा कंटेंट के साथ ये प्रोवाइड कराया गया है। अभी हमने देखो आपको बताया था कि जो भी पॉइंट आपके पूछे जा सकते हैं उसको हमने हाईलाइट भी कर दिया है ताकि जो पढ़ना है वो आपको समझ में आ रहे हैं। ये देखो हमने बताया था ना, अभी क्वेश्चन मिला था कि खतौनी में परिवर्तन जो होता है वो लाल रंग की स्याही से करते हैं। ऐसे ढेर सारी जो चीजें हैं वो सभी।